आपका स्वागत है प्यूस पटेल टुटोरियल्स में आज के टुटोरियल में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने सिस्टम पे सट डाउन टाइमर कैसे सेट कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आप अपने PC या अपने laptop को यूज करते करते आप अगर सो जाते हैं तो आप उसको सट डाउन करने के लिए आप एक टाइमर सेट कर सकते हैं जिसको सेट करने के बाद आपका जो सिस्टम है वो खुझ से ही सट डाउन हो जाता है पटिकुलर इंटर्वल के जाता है तो पहले आप में कमाड़़ प्रॉम्ट को पेन कर लिजे अप अपने सर्च बार में जाइए और यहां से टाइप करिए cmd कमाड़ अर्पर इसको यहां पर जो है राइट क्लिक करके इसको रन एज एड्मिनिस्ट्रेटर कर लिजिए यहां पर आप से पर्मिसन मा और यहां पर आपको आगे में time provide कर दिना है कि आप कित्ते time interval के बाद अपने PC को shutdown करना चाहते हैं तो यह जो time आप provide करेंगे यह seconds में provide करेंगे तो मान लिजे कि मैं एक गंटे के बाद अपने laptop को चाहता हूँ कि वो खुद से shutdown हो जाए तो यहां पर मैं 3600 देता हूं तो यहां पर 3600 लिख दिया मैंने अब बस आपको कुछ नहीं करना इंटर दवा दिजी आप यहां पर देखिए एक पॉप अप आ गया हमारे पास यूर अबाउट टू साइन आउट विंडो विलो सट डाउन इन 60 मिनटस जैसा कि आप देख पा रहा होंगे तो यह आप अगर कोई भी रात को या किसी भी टाइम अगर और आप arc करते और अपने laptop पे अगर प़ाइन अब क्या कर यह की आप उस पर टाइमर सट कर लिजे कि अगर मने अगर आप विक है तो आपका यह laptop यह system अपने दॉब सटडाउन सड़ाओं यह जाईगा अब अब मैं आप को बताता हूं कि आप अपने laptop को अपने laptop पे जो shutdown timer जो set है उसको आप कैसे हटा सकते हैं तो इसके लिए आपको टाइप करना होगा shutdown और space slash a स्वरी यहाँ पे shutdown होगा और यहाँ पे आपको slash a और enter कर दीजिए यहाँ पे देखिए log of is cancelled यह हमारे पास आ गया है the schedule shutdown has been cancelled तो यहाँ पे यह था तरीका कि आप अपने system पे कैसे shutdown timer set कर सकते हैं अगर दोस्तों यह आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसको like करिए share करिए और चैनल को subscribe कर लिजिए और bell icon को दबा दिजिए ताकि आपको regular updates मिलता रहे है Thank you